देखिए यह आज हम करते हैं parametric parametric basically है क्या यह ना constraint है यहाँ पर लिखाव है auto constraint तो यह कुछ constraint है जो कि geometry को define करने के लिए यूज होते हैं वो geometrical constraint है और जो dimensional को define करने के लिए हैं वो dimensional constraint है तो कैसे use करेंगे इसको मैंने यहाँ से line ले ली और line से कुछ बना दिया फिर circle ले ले लिए हैं एक और circle ले लिया एक circle और ले लिया और line भी ले ले लिए हैं एक line यह ले ली और एक line यह ले ले ली ठीक है तो इसमें हम कुछिश करेंगे कि हमरे सारे constraint अप्लाई ही जाए है सबसे पहले यह हैं consistent क्या करता है दो point को मिलाने के लिए मैं चाहता हूं यह वाला जो red color का point दिख रहा है और यह red वाला आपसे match हो गया और यहां पे blue color का dot बना वा गया जो कि represent कर रहा है कि यह line आपस में match हो चुकी है अब अगर इससे देखोंगे न तो यह match नहीं है यह अलग है भी फिलाल में अब इसको भी consistent करके मिला सकते हो फिर से लिया यह वाला point इससे match हो जाए और यह वाला point इससे match हो जाए ठीक है तो यह बनके आ गया अब कोई भी line अलग से नहीं जा सकती क्योंकि हमने consistent कर दिया तो आपस में match होके ही रहेंगे फिर है यह parallel मैं चाहता हूँ यह line और यह line आपस में parallel हो जाएंगे आप अगर एक को भी move करोगे तो दूसरा आपने आप साथ में move करेगा क्योंकि दोनों को आपस में parallel रहना पड़ेगा और यह आपको दिख भी रहा होगा parallel का बना वहा रहा है symbol इसे यहां से cross करके मैं delete कर दूँँआ यह delete भी रहेगा प्लिक किया यह parallel अभी चल रहा है सिर्फ दिखाई देना बंद हो गया है ठीक है इसके बाद अगला देखते हैं अगला है tangent तो tangent यहां से लेते हैं और tangent में apply करना चाहता हूं यह circle और यह line आपके tangent है आगे tangent देखना है अब हलका से red color देखो दिख रहा है cross हलका से आपके जब इसके उपर जाएंगे तो ठीक है ऐसा दिखाई नहीं देगा यह icon बना बाएगा अच्छा फिर लेते हैं यहां से यह क्या है collinear collinear मतलब एक seed में है तो मैं चाहता हूँ यह line और यह line एक seed में हो गई है अगर आप इसे कभी आगे बढ़ाओगे ना तो इससे ही दाके match कर जाएगा ठीक है दोनों बिलको एक seed में आ रहे होगे collinear के बाद आता है perpendicular तो मैं चाहता हूँ यह line और यह line perpendicular हो जाए तो यह दोनों 90 डिग्री पे होगे आप इस angle को आप चेक करोगे angle तो यह बीच का angle जोगा वह आपको 90 मिलेगा देगा देगा तो यह perpendicular हो सकता है perpendicular के बाद यह है हमारा smooth smooth क्या करेगा माना आपने कई दो पॉइंट मिला रखे हैं जैसे हमने use किया यहां से SP line यह लिए एक फिर दूसरा मुझे लिए touch नहीं कर रहा हूं मैंने अलगी रख दिया ठीक है touch भी नहीं किया अब लेते हैं इस स्मूथ कंस्रेंट तो मैं चाहता हूं इसका पॉइंट और इसका पॉइंट मैच हो जाए तो यह स्मूथ हो लिए देखो है यह स्मूथ लाइन जैसी आ गया है कुछ को नहीं आ रहा है अलग लगा गया है यह इसको अगर आपने directly मिला भी रखा होता मतलब ऐसा अगर यह मैच भी हो रहा है तो भी इसको स्मूथ करने की कोशिश करेगा तो यहां से लेंगे इसका इसका पॉइंट आ गया इस लाइन सेंट्रिक को सेंट्रिक दोनों का सेंट्र इसका सेंट्र इसका सेंट्र सेंट्र हो जाए दोनों का सेंट्र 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 हो गया एक सेंट्र पर यह हो गया को स्मूथ तब तूरने पैलर थी उसके साथ में पैलर विया ठीकtype और राता है 왜ए श भशाती है श ऐता है यह थम्हें पैलरल दीद्स किसार से बले दोरूं उ यह ठीक श सिम्हेंट्रिग। टीद्स चरण के लिए उनड्व कर देऊं और एक लाइन ले ले अर्थ को on करके line तकि सीधी आ जाए अब लेता है है हैं से हम symmetric first object यह है second object यह है और symmetric line यह है यह जिस angle पे जितनी दूरी पे है यह वाली उतने ही दूरी पे यह है और उतना ही angle पे यह है ठीक है तो दोनों एक त्रिकर से mirror जैसे होगे line लेकिन छोटी बड़ी हो सकती है लेकिन हैं सेम एंगिल पे और सेम दूरी पे बीच्वारी लाइन से ठीक है यह बना बागया सिमेट्रिक फिर आता है equal equal लेके क्या कर सकता हूँ मैं चाहता हूँ इस line के length और इसकी length बराबर हो जाए तो इसकी और इसकी length ये कितना है 50.7 इसको भी select करो ये भी 50.7 दोने के length बराबर जाएगी equal भी use कर सकते हूँ equal वाला अगर मैं चाहूँ तो circle पे भी use हो सकता है circle पे भी use हो गया दोनों circle same size के अब इसकी उप़र देखो आप कितने सारे constant दिखाई दे रहे हैं जोमेंटर पे तो आप क्या कर सकते हो hide and show कर सकते हो किसी को select करेंगे और enter तो इसके constant को hide कर सकता हूँ या आप यहां से डार के लिका दो hide all, सारे hide होगे काम कर रहा है, चल रहा है दिखाई भी दे रहा है, आप लेके जाओगे काम कर रहा है, लेकिन बस यहां पर show नहीं हो और आपका वो hide हमने यहां से कर दिया show all कर दिजिए, सारे show होने लग जाएंगे hide all, सारे hide होगे तो यह वाला था हमरा geometrical constraint अब इसके अलावा भी एक ओर तरीका है क्या तरीका है माना आपने यहां से एक rectangle बनाया, और rectangle बनाने के बाद अब इस पे हम यह constraint लगाना चाहते हैं, तो मैंने इसे select कर दिया पूरा, और करा auto constraint, तो automatically इसके उपर सारे के सारे constraint लग गए, ठीक है यह सब लगे वे आ रहे हैं एक तरीका और भी था, जो कि मैंने आपको कल बताया था, यह वाला यह है infer constraint इसे मैंने on कर दिया, अब अगर आप यहां से कोई भी काम करेंगे, तो अपने आप ही यह constraint बने वे लगे वे आते रहेंगे, आप कुछ भी बनाएंगे तो line अगर आपने सीधी बनाईए और gentle अपने आप आगया, vertical बनाईए vertical आगया, इससे मैंने match कर दिया, match हो गया, यह constraint अपने आप लगे वे आएंगे, बाकी जो 3D के software है, जैसे इसके बाद आप NX सोच रहे हो, NX के अंदर यह अपने अप लगे लगाए आते हैं, तो वहाँ पर यह option काम करता है, और करना जरूरी होता भी है, पर auto guide में यहाँ पर जरूरी नहीं है, ठीक है तो यह आपके उपरे आप रखना चाते हैं नहीं करना चाते हैं, ठीक है, यहाँ पर आगे तो auto constraint वाला हो गया, hide से hide हो जाएंगे सारे के सारे, तर इस पर कॉन century city नहीं है, इसमें इसलिए जरूरी नहीं है, क्योंकि यह na auto guide 2D का है, और यह जो constraint use करते हैं, यह 3D में यादा जरूरी होता है, 3D में काम आता है ठीक है, ठीक है, चालिए, फिर हम लेते हैं यहाँ से linear, और इसके और इसकी बीच की दूरी, कितना करना चाहते हैं, 12, तो 12 हो गई, अब अगर आप इसे पकड़ती हो और खेचोगे, तो उसकी लंबाई चेंज नहीं होगी, क्योंकि हमने वह 12 देदी, जबकि इधर की लंबाई चेंज हो जाईए, इसे खेचोगे, तो लंबाई इसकी बढ़ गई, लेकिन dimension करने के बाद आप उसे बड़ा छोटा नहीं कर पाएंगे, horizontal करा, तो इसकी alls की बीच की horizontal दूरी यह रही, आप जो भी लिखना चाहते हैं, लिख लिजिए 12.5, तो 12.5 होगे, ठीक है, तो यह क्या कर रहा है, dimension को fix कर रहा है, ताकि dimension अपकी के लिए नहीं, vertical, vertical दूरी लेते हैं, यह vertical दूरी होगे, कितनी चाहिए, 13.5 चाहिए, 13.5 होगे, और lock बना वा रहा है, मतलब यह lock होगे है, अब यह change नहीं होगे, change कर सकते हो, इसे double click करोगे, तो change भी हो जाएगी, लेकिन अपने आप से नहीं होगी, कि आपने sketch को पकड़ा और catch दिया, लंबाई बढ़ गई ना, अब लंबाई नहीं बढ़ेगी, लंबाई चोड़ाई वही रहेगी, जो आपने दे दिये, align तिर्ची dimension, यहां से, यहां इसकी बीच की, 15, enter, 15 हो जाएगी, तीक है, वैसी ही dimension है, जैसे हमने पहले use करिए, radius, radius क्लिक कर दिया, radius आजाएगा, ले फिर diameter, diameter ले ले लेजे, diameter आजाएगा, ठीक, फिर है यह convert, convert क्या करेगा, ठीक, देखते हैं, कोई drawing हमारे पास बनी भी होगी, तो, मुझे लगता है कि मैंने श्याद कोई drawing बनाई थी, यह drawing हमने बनाई थी, अब annotation में जाके, अगर मैं यहां से dimension कर देता हूं, और यह dimension कर द यहां से फिर लिया और click करते हैं, एक यह कर दीक यहां से लिते हैं, चलिए, radius लिया, फिर से लिया, और यहां से dimension ले ली, ठीक है, अब यह simple dimension है, और इसको बढ़ा करने के लिए मैंने क्या होता है था, dimension style में जाएंगे, modify में जाएंगे, fit में जाएंगे, और कितना गुना आप बढ़ा करना चाहते हैं, वो enter कर दीजिए, वो enter होके आपको दिखाई देगा, ठीक है, अब यह simple dimension है, अगर मैं इने convert करना चाहता हूं, तो आप convert कर सकते हैं, convert, select करिए, और enter, यह वाली dimension आपकी convert हो गई है, कौनसी वाली के अंदर, यह वाली constraint वाल dimension इसे क्लिक किया, इसे select करते हैं, यह नहीं ले रहा है, इसको भी नहीं ले रहा है, कुछ dimension को यह change कर देता है, convert कर देता है, simple dimension को, इस वाली dimension के अंदर, दोनों में क्या परख्या है, इस वाली में आप line को पकड़ के खैंसते हैं, line को पकड़ा और खैंचा, तो line के length बढ़ यह रहा है, ठीक है, तो यह lock हो गया है, constraint का मतला है, किसी चीज को fix करना, तो geometry को fix करना है, तो geometry की constraint, dimension को fix करना है, तो dimension constraint, right, यहां पर जाते हैं, यह भी hide and show भी काम करेगा है, आप hide all कर दोगे, तो यह वाली dimension, जो की constraint वाली थी, वा hide हुजाएंगी, एक मुटी यहां पर हम dimension को रखी है, यहां से मैं hide कर रहा हूँ, side dimension, show all, side dimension, show हो जाएंगी, जो हमने कर रखी है, delete constraint, इस dimension को delete करना चाहते है, select कर यह और enter, delete हो जाएंगी, simple भी delete हो जाएंगी, select कर और keyboard से delete, तो भी delete हो जाएंगी, तो कोई ऐसा, इसका कोई खास, मुझे लगा नहीं, purpose, और function, यहा आपने यहां पर कर रखी है, जिसे 12 वाली है, यहां पर यह दी भी है, कौन सी है, यह वाली बारा, आप इसे double click करके, यहां से chain करके 15 कर सकते हो, 15 हो गई, यह वाली 12 वाली थी, इसको भी 15 कर दिया, तो जहां पर भी 12 वाली होगी, वो बढ़ जाएगी, ठीक है, 15 हो गई, यहां से कर सकते हैं, तो यह सारा हमारा constraint का है, constraint generally पूछ लिया जाता है, करना तो नहीं पड़ता, लेकिन interview पूछ लेते हैं इसको, और यह अगर आता होगा, तो catia, solve works, annex में काम करना थोड़ता असान हो जाएगा, क्योंकि वहां पर इन constraint की बिना काम चलता नहीं है, यह कर दिना कर दोड़ता है, क्योंकि वjem DAY हूआँ झांता है, क्योंकि वहां इसाज चर्ड़ता कर द operates प्ह 서 Kollege.